हेलो दोस्तों, अब हम डिस्कस करेंगे इसमें सर्किट डायग्राम के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं आपका क्या, सर्किट डायग्राम। ठीक है, अब सर्किट डायग्राम के अंदर आपका देखिए पहले आपकी टर्म आती है सर्किट। तो अब हम पहले देखेंगे सर्किट के बारे में कि आपका सर्किट क्या चीज होती है। तो यहां से आपका देखिए ELECTRIC CIRCUIT, पहले हम पढ़ेंगे ELECTRIC CIRCUIT को। ठीक है, अब सर्किट आपका क्या होता है? सर्किट वो सर्कुलर पाथ होता है आपका जहां से कंटिन्यूअस करंट फ्लो करता है, और किसकी हेल्प से करता है? कनेक्टिंग वायर्स की हेल्प से और कंडक्टिंग मटेरियल की हेल्प से। तो इनके थ्रू जो आपका करंट फ्लो करेगा किसी भी क्लोज्ड पाथ में, उसको हम बोलते हैं आपका क्या, ELECTRIC CIRCUIT। तो यहां से द सर्कुलर, सर्कुलर मतलब ऐसे गोल, जहां से स्टार्ट हुआ वहीं पे आपका एंड हो गया। The circular closed path, closed path, ठीक है, circular closed path in which, in which continuous flow of electric current, flow of electric current takes place with the help of, किसकी हेल्प से? Connecting wires and, and conducting material. इनकी हेल्प से अगर आपका कंटिन्यूअस क्या फ्लो करता है, करंट अगर आपका फ्लो करता है, तो उसको हम बोलते हैं आपका ELECTRIC CIRCUIT। ठीक है, ये आपकी बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन हुई कि अगर आपका कहीं भी क्लोज्ड पाथ से करंट आपका फ्लो कर रहा है और उसके अंदर आपका क्या कनेक्ट है, कनेक्टिंग वायर्स या फिर आपके कंडक्टिंग मटेरियल्स। अब जरा हम इसका उदाहरण देखते हैं, आपका क्या आएगा। यहां से अगर हम मान लें कि हम अपने घर पे लाइट सप्लाई, आ, लाइट आपका ऑन करते हैं, मान लो भाई आपने ट्यूबलाइट ऑन कर दी और या फिर आप समझ लीजिए आपने फैन ऑन कर दिया, ठीक है। तो जैसे हम इसको ऑन करेंगे, ऑन करने का मतलब अब ऐसा तो है नहीं कि फैन आपका डायरेक्टली आपका किससे कनेक्ट है, उस स्विच के जस्ट बाद में कनेक्ट है। वहां से आपकी क्या होंगी, कुछ वायर्स होती हैं सर्किट के अंदर जो आपकी फैन तक जाती हैं, उनको बोलते हैं आपकी कौन सी वायर्स होंगी, कनेक्टिंग वायर्स। उनको क्या बोलते हैं आपका, कनेक्टिंग वायर्स। जो यहां पे मैंने मेंशन किया हुआ है ये आपकी क्या है, कनेक्टिंग वायर्स हैं। और कंडक्टिंग मटेरियल आपका क्या है, जो फैन के अंदर आपने कॉपर की वाइंडिंग दी हुई है या फिर जो आपने कॉपर या फिर जिस जो भी मटेरियल आपने प्लेस किया हुआ है उसको हम बोलते हैं कंडक्टिंग मटेरियल। ऐसे ही आपकी ट्यूबलाइट्स के अंदर आपका क्या होता है, फ्लोरसेंट ट्यूबलाइट या एलईडी ट्यूबलाइट आपकी होती है, उनके अंदर आपकी लाइट ग्लो करती है, तो वहाँ पे आपका क्या होता है, कंडक्टर आपका होता है, तो कंडक्टर की ही हेल्प से आपकी क्या होती है, वहाँ पे लाइट ग्लो करती है। तो अगर किसी भी क्लोज पाथ के अंदर आपका क्या है, कनेक्टिंग वायर्स हैं और कंडक्टिंग मटेरियल है, वहाँ से करंट फ्लो कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं आपका क्या, इलेक्ट्रिक सर्किट। अब इसका छोटा सा आपका एक एग्जांपल देखते हैं। जैसे अभी आपने क्या बनाया था, इलेक्ट्रिक सिंबल्स आपके बनाए थे, तो इलेक्ट्रिक सिंबल्स की हेल्प से अगर मैं मान लेता हूं भाई बल्ब है आपका, ठीक है, ये आपका मान लीजिए बल्ब हो गया। अब इस इलेक्ट्रिक बल्ब के अंदर आपने क्या कनेक्ट किया हुआ है, एक आपका स्विच कनेक्ट किया हुआ है और साथ में आपने क्या कनेक्ट किया हुआ है, एक बैटरी आपने कनेक्ट कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका इस सर्किट को हम क्या बोलेंगे, आपका इस सर्किट के अंदर आपका क्या हो जाएगा, जब करंट फ्लो करेगा, जब हम आपका इस स्विच को क्लोज करेंगे तो यहाँ से आपका करंट फ्लो करेगा और जितना करंट यहाँ से जाएगा उतना ही करंट आपका इस बल्ब के थ्रू होता हुआ वापिस आ जाएगा। तो ये पाथ कौन सा हो गया आपका, सर्कुलर क्लोज्ड पाथ आपका हो गया। और ये जो वायर्स आपने यहाँ पे रिप्रेजेंट की हैं, यानी कि ये जो पोर्शन आपको नजर आ रहा है, इसको हम बोलते हैं भाई आपका क्या, इसको क्या बोलेंगे आपका, कनेक्टिंग वायर्स। ये सारी की सारी आपकी क्या हैं, कनेक्टिंग वायर्स हैं, ठीक है। बैटरी को मत समझ लेना, बैटरी आपकी अलग है, बैटरी आपकी ये वाली है, बीच में आपकी क्या है, बैटरी। बैटरी के अलावा और बल्ब के, बैटरी बल्ब और स्विच को छोड़ के जो भी कुछ आपका है वो सब आपका क्या है यहाँ पे, कनेक्टिंग वायर्स है, ठीक है। अब यहाँ से इसको जो कनेक्टिंग मटेरियल है, कंडक्टिंग मटेरियल, ये मैं किसको बोल रहा हूं, इस बल्ब को आपका बोल रहा हूं। तो इनके थ्रू आपका क्या फ्लो कर रहा है, कंटिन्यूअस करंट आपका फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्या, इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में। अब जरा हम जान लेते हैं सर्किट डायग्राम आपका क्या होता है। तो देखो, हमने जाने अनजाने में एक डायग्राम आपका बनाया है यहाँ पे, और इसी डायग्राम को हम क्या बोलते हैं, सर्किट डायग्राम। इसका मतलब आपका क्या हुआ, the diagram which is represented with the help of electric symbols. यहाँ पे आपने इलेक्ट्रिक सिंबल लगाए कि नहीं, बैटरी आपने लगाई, यहाँ पे आपने स्विच लगाया और आपने बल्ब लगा दिया। ये तीनों आप पे कौन से सिंबल हैं, इलेक्ट्रिक सिंबल्स हैं। तो अगर किसी भी डायग्राम्स को इलेक्ट्रिक सिंबल की हेल्प से रिप्रेजेंट किया जाए तो उसको हम बोलते हैं सर्किट डायग्राम। तो यहाँ से अब हम देखते हैं सर्किट डायग्राम की डेफिनेशन आपकी क्या होगी। तो सर्किट डायग्राम का मतलब the diagram, the diagram which is represented, which is represented with the help of, with the help of electric symbols, जिनको किसकी हेल्प से रिप्रेजेंट किया जाए, इलेक्ट्रिक सिंबल की हेल्प से आपका रिप्रेजेंट किया जाए, इज कॉल्ड सर्किट डायग्राम। उसको आपका क्या बोलेंगे, सर्किट डायग्राम। उसको हम बोल देते हैं आपका सर्किट डायग्राम। तो ये आपका हो गया किसके बारे में भाई, सर्किट डायग्राम के बारे में। अब जरा हम इसमें देखते हैं कि क्या हम बल्ब को ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं, बल्ब आपकी हो गई, ट्यूब आपकी हो गई, या फिर आपकी कंडक्टिंग मटेरियल हो गई, क्या हम इनको ऐसे ही रिप्रेजेंट करेंगे या फिर इसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे? क्योंकि बल्ब का तो हमें साइन पता है, अब फैन का साइन तो हमें नहीं पता है, है ना। अब फैन को यहाँ पे इतने बड़े फैन को हम रिप्रेजेंट भी नहीं कर पाएँगे, है ना। तो अब हम देखते हैं इसमें कि कैसे हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, सर्किट डायग्राम को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे कि फैन आपका है, ट्यूबलाइट आपके है, एसी है, कूलर है, या फिर आपका आयरन आपने लगाया हुआ है, हीटर आपका लगाया हुआ है, तो इन सारी चीजों को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो जरा हम अब इसमें देखते हैं। तो देखो, ये जितने भी एलिमेंट्स मैंने अभी आपको बताए, ये सारे के सारे एलिमेंट्स आपके क्या होते हैं, ये सारे के सारे एलिमेंट्स आपके किसी न किसी कंडक्टिंग मटेरियल के बने होते हैं। तो इसका मतलब वो कंडक्टिंग मटेरियल जिसके ये बने होंगे उनका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता है आपका। जैसे अभी हमने बताया नहीं रेजिस्टेंस आपका क्या होता है, तो कुछ देर के लिए हम मान लेते हैं नेक्स्ट लेक्चर हम रेजिस्टेंस के ऊपर ही डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम मान लेते हैं आपका कि कुछ ना कुछ क्या होगा, उनका रेजिस्टेंस होगा। इसको अच्छे से नेक्स्ट लेक्चर में हम समझेंगे। तो यहां से आपका समझो कि भाई आपका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस है और किसी भी आपके इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को, यानी कि इसको हम फैन भी समझ सकते हैं कि फैन के अंदर आपका कुछ रेजिस्टेंस होगा, इसको हम समझ सकते हैं आपका कि ये आपकी ट्यूबलाइट भी हो सकती है, इसको हम समझ सकते हैं आपका हीटर, इसको हम समझ सकते हैं आपका कूलर, ठीक है। इसको हम कुछ भी समझ सकते हैं। रेजिस्टेंस का मतलब आपका यही होता है, यानी कि ये आपका किसको रिप्रेजेंट करता है, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट। इसके बाद में यहां पे आपने क्या लगाया हुआ है, एक आपका स्विच आपने लगा दिया। अब इसके बाद में ये आपका हो गया है क्या, बैटरी। तो जब हम इसको किसके साथ में कनेक्ट करेंगे, आपका बैटरी के साथ में आपका कनेक्ट करेंगे, तो यहां पे पॉजिटिव और यहां पे आपका आ जाएगा नेगेटिव। तो इस डायग्राम को हम बोलते हैं आपका कौन सा डायग्राम, सर्किट डायग्राम, यानी कि वो डायग्राम जिसको इलेक्ट्रिकल सिंबल की हेल्प से बनाया जाए। बैटरी है आपका, स्विच है आपका और रेजिस्टेंस है, तो इसका मतलब इसको किसकी हेल्प से बनाया गया, इलेक्ट्रिकल सिंबल की हेल्प से आपका बनाया गया है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, सर्किट डायग्राम आपका हो गया है। अब देखो इसमें भाई आपने पढ़ा था कि वोल्टमीटर आपका क्या मेजर करता है, वोल्टेज को मेजर करता है, ठीक है। तो अब आपके करंट को क्या मेजर करेगा, उसको हम बोलते हैं एम्पियर मीटर, और शॉर्ट फॉर्म में आपका होता है एमीटर। तो एमीटर को हम कनेक्ट करते हैं आपका कहां पे, सीरीज के अंदर। अब सीरीज क्या होता है, यानी कि हम प्लेस करते हैं उसको जहां से करंट फ्लो कर रहा है उसी के पाथ में कहीं हम इसको प्लेस कर देते हैं। जैसे मान लीजिए यहां से जैसे हम सर्किट को क्या करेंगे आपका क्लोज करेंगे, ये क्लोज सर्किट का आपका सिंबल हो गया। तो जैसे हम सर्किट को क्लोज करेंगे यहां से आपका क्या फ्लो करेगा, आई, और हमें पता है यहां पे आपका क्या मिलेगा, वापिस आई मिल जाएगा। जितना आपने करंट भेजा उतना ही करंट आपका वापिस आ जाता है बैटरी के पास में, ठीक है। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा कि यहां पे आपका करंट आई है, आई अगर आपका मान लीजिए एक एम्पियर है तो एक एम्पियर ही आपका यहां पे होगा, है ना। तो अगर हम इसके बीच में आपका कुछ भी रख दें, वहां से भी आपका कितना जाएगा, यहां पे एक एम्पियर ही जाएगा। तो यहां पे हम क्या प्लेस करते हैं, आपका एमीटर आपका प्लेस करते हैं, और ये साइन आपका होता है किसका, एमीटर का, ठीक है। तो एमीटर के बारे में अभी हम डिस्कस करेंगे, पहले इसको समझ लेते हैं कि सीरीज आपका क्या होता है। तो सीरीज आपका वो चीज होती है जहां पे अगर हम किसी भी मटेरियल को प्लेस करें, किसी भी आपके इलेक्ट्रिकल सिंबल को या फिर इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को प्लेस करें, उसके बाद में भी आपका करंट क्या रहे, सेम रहे, तो उसको हम बोलते हैं आपका क्या, सीरीज। और अगर मैं बात करूं आपका किसकी, वोल्टमीटर की, तो वोल्टमीटर को हमने बोला था वोल्टमीटर हम कनेक्ट करते हैं एक्रोस, ये हमने पोटेंशियल के लेक्चर में पढ़ा है, ठीक है। तो पोटेंशियल के लेक्चर में जो हमने पढ़ा उसी को अब हम यहां पे अप्लाई करेंगे। तो यहां पे एक्रोस, इसका मतलब रेजिस्टेंस के एक्रोस हम यहां पे कनेक्ट कर देंगे आपका किसको, वोल्टमीटर को, ठीक है। ये आपका हो गया वोल्टमीटर, तो इसको बोलते हैं आपका क्या, पैरेलल। पैरेलल का मतलब आपका क्या हो गया, दो पाथ हो गए। देखो यहां से ध्यान से, करंट के आपके कितने पाथ नजर आ रहे हैं भाई, यहां से करंट आपका आई गया, इस स्विच के बाद में आपका करंट क्या रहेगा, आई ही रहेगा। लेकिन अब करंट को दो रास्ते नजर आ रहे हैं कि भाई करंट आपका कंफ्यूज हो गया, ये समझ लीजिए करंट यहां से जाए या फिर आपका करंट यहां से जाए। तो मैं बताऊंगा कि करंट आपका दोनों पास से जाएगा, ठीक है। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि कहीं से कम जाए कहीं से ज्यादा जाए, करंट आपका दोनों पाथ से जाएगा। तो अगर आपका करंट दो पाथ में डिवाइड हो जाता है और वापस आपका मिल जाता है और वापस मिलके उतना ही करंट बना देता है, तो इसका मतलब वो चीज जहां से आपका करंट डिवाइड होना शुरू हुआ वो आपकी किसमें होगी, पैरेलल में आपकी हो जाएगी। इसको हम बोलते हैं पैरेलल, ठीक है। तो करंट जहां पे डिवाइड हो जाता है यानी कि बट जाता है दो पार्ट्स में या तीन पार्ट्स में या चार पार्ट्स में, उसको हम बोलते हैं आपका क्या, पैरेलल। और अगर आपका करंट क्या रहता है, सेम रहता है, यानी कि अगर एक एम्पियर आपने भेजा और बाद में भी एक एम्पियर रहा तो इसका मतलब वो आपका क्या हो जाएगा, सीरीज आपका हो जाएगा। ठीक है, तो अब जरा हम इसमें देखते हैं एमीटर और ये की, इन दोनों के थ्रू ये आपकी क्या है, इसको की भी बोल सकते हैं, स्विच को हम क्या बोल सकते हैं, की। ठीक है, तो यहां से इसको जरा हम स्विच ही मान लेते हैं क्योंकि अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाओगे की आपका क्या होता है, तो इसको फिलहाल के लिए हम क्या मानते हैं, स्विच। ठीक है, तो एमीटर के थ्रू और स्विच के थ्रू आपका करंट क्या है, सेम है, तो इसका मतलब एमीटर और स्विच दोनों आपके किसमें है, सीरीज के अंदर हैं। लेकिन यहां पे आपका करंट मान लीजिए I one है और यहां पे करंट आपका आई टू है, कोई भी करंट आपका है I one या और दूसरा क्या है आई टू, तो I one और आई टू दोनों डिफरेंट करंट हैं, इसका मतलब यहां से करंट आपका क्या हो गया, डिवाइड हो गया। ठीक है, अब जितनी वोल्टेज इसके अक्रॉस आपकी आएगी, जितनी वोल्टेज इसके अक्रॉस आपका जितना भी पोटेंशियल आपको नजर आएगा उतना ही पोटेंशियल किसके अक्रॉस आता है, वोल्टमीटर के अक्रॉस आपका आ जाता है। ठीक है, तो यहां से ये आपका क्या मेजर करेगा, वोल्टेज आपकी मेजर करेगा। अब जहां से आपका करंट डिवाइड हो गया और वापस आपका मिल गया, उसको हम बोलते हैं आपका क्या, पैरेलल। इसके लिए मैंने आपको बताया था अक्रॉस बाईपास वाला जो रोड आपको मैंने बताया था और एक सिटी के थ्रू जो जा रहा था, तो पहले जहां से आपका चल रहा था वहां से और वापिस जहां पे आपका मिल गया वो दोनों आप पे क्या है, सेम पाथ हैं, तो इसको हम बोलते हैं आपका कौन सा, पैरेलल। ठीक है, तो ये आपका पैरेलल में है और इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है, क्योंकि इसके बाद में और इसके बाद में आपका करंट क्या है यहाँ पे, सेम है, तो ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन है ये आपका किसमें है, पैरेलल में है। और इस स्विच के साथ में क्या है, इन दोनों का कॉम्बिनेशन सीरीज में है, क्योंकि यहां पे और यहां पे करंट आपका क्या हो जाता है, सेम हो जाता है। तो ये जरा आपको समझने की जरूरत है कि यहां पे सीरीज क्या होता है, पैरेलल क्या होता है। अगर आप लोगों को अभी भी नहीं समझ में आया तो अब हम इसको आगे पढ़ेंगे, जब आपका रेजिस्टेंस सीरीज कनेक्शन पढ़ेंगे और रेजिस्टेंस इन पैरेलल पढ़ेंगे, तब आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है ना, तो ये आपका हो गया इसके बारे में। अब जरा हम देख लेते हैं इसमें, ये तो आपने बना दिया किसको, सर्किट सिंबल को, है ना। अब हम देखते हैं आपका एमीटर के बारे में। बाकी सब कुछ हमने पढ़ा भाई, सर्किट डायग्राम आपका क्या होता है, जहां पे इलेक्ट्रिक सिंबल की हेल्प से अगर किसी को भी डायग्राम को बना दिया जाए वो आपका क्या कहलाता है, सर्किट डायग्राम। इलेक्ट्रिक सर्किट जहां पे जिस क्लोज पाथ के अंदर कंटिन्यूअस करंट आपका फ्लो करे उसको इलेक्ट्रिक सर्किट बोलते हैं। और करंट के बारे में तो हमने देखा ही था कि flow of charge per second होता है, है ना। अब जरा हम इसमें देखते हैं एमीटर आपका क्या होता है, तो जरा हम एमीटर के बारे में भी जान लेते हैं। एमीटर इसको बोलते हैं आपका कौन सा, एम्पियर मीटर। ये आपका किसको मेजर करता है, एम्पियर किसकी यूनिट है, करंट की यूनिट है। तो ये चीज बताने की जरूरत नहीं होगी कि यहां पे ये किसको मेजर करेगा, it measures It measures magnitude of current, कि करंट का कितना मैग्नीट्यूड है उसको ये मेजर करके बताता है। तो ये आपका हो गया किसके बारे में, एमीटर के बारे में। अब एमीटर आपका कहां पे कनेक्ट होता है, सीरीज में कनेक्ट होता है। तो नेक्स्ट आपका point, ammeter is always connected in series. ये कहां पे कनेक्ट होगा, सीरीज में। क्यों कनेक्ट होगा, क्योंकि करंट आपका क्या है, सेम है। Because current will be same in series. अच्छा, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा भाई वोल्टमीटर आपका क्यों कनेक्ट होता है कहां पे, पैरेलल में, क्योंकि पैरेलल के अंदर क्या चीज सेम होती है, वोल्टेज, या फिर हम बोले पोटेंशियल डिफरेंस, वोल्टेज या फिर पोटेंशियल डिफरेंस आपका पैरेलल में क्या रहता है, सेम रहता है। इस वजह से उसको हम कनेक्ट करते हैं वोल्टमीटर को कहां पे, पैरेलल में। ठीक है, ये आपका हो गया। नेक्स्ट आपका क्या आ जाएगा इसमें, अब देखो जब आपका, आपने क्या किया, एमीटर को यहां पे लगाया, तो एमीटर भी तो किसी ना किसी कंडक्टिंग मटेरियल का पार्ट है ना। तो अगर आपने फैन का रेजिस्टेंस बताया, बल्ब का आपका रेजिस्टेंस बताया, और आपने ट्यूबलाइट्स, बाकी जितने भी आपके इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है सभी का आपने क्या बताया, रेजिस्टेंस बताया, तो इसका मतलब एमीटर का भी आपका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, ये भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, है ना। तो इसका जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है ये बहुत ही कम होता है, ना के बराबर। ठीक है, किसके बराबर आपका रेजिस्टेंस होगा, ना के बराबर आपका रेजिस्टेंस हो जाएगा। तो यहां से जरा हम इसकी कैटेगरी देखते हैं। नेक्स्ट आपका द इंटरनल रेजिस्टेंस, यानी कि इसका जो रेजिस्टेंस होगा, internal resistance of ammeter is very small, बहुत ही कम होता है। ठीक है, ये ब्रैकेट में लिख देते हैं इन मिली ओम और माइक्रो ओम रेंज, इस रेंज के अंदर आपका इसका रेजिस्टेंस हमें मिलता है, बहुत ही कम, ना के बराबर। ठीक है, अगर हम आइडियल के केस की बात करें, वैसे तो आइडियल आपका कुछ भी नहीं होता, आइडियल तो सिर्फ एक ही चीज होती है, भगवान, है ना। आइडियल मैं भी नहीं हूं, ठीक है ना। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि आइडियल के केस की अगर हम बात करें तो in case of, in case of ideal ammeter, ideal ammeter के केस में, यानी कि अगर आपका रेजिस्टेंस वहां पे नहीं है, है ना, यानी कि आपका कुछ भी यहां से जितना करंट आपका आया उतना ही आगे चला गया। आइडियल का मतलब होता है कि यहां पे आपका कोई भी पोटेंशियल के अंदर गिरावट नहीं आई। देखो पोटेंशियल ड्रॉप दो चीजें होती हैं, एक तो आपका होता है अप्लाइड वोल्टेज, अप्लाइड वोल्टेज तो हम यहां से करते हैं, बैटरी को बोल सकते हैं आपका क्या, अप्लाइड वोल्टेज। और जो यहाँ पे आपका ये वी आपको नजर आ रहा है, इसको हम बोलते हैं पोटेंशियल ड्रॉप, ठीक है। इसको आपका क्या बोलेंगे, पोटेंशियल ड्रॉप आपका बोलेंगे, ठीक है। तो in case of ideal ammeter, अगर आपका एमीटर आइडियल है तो उसके केस में पोटेंशियल ड्रॉप जीरो होना चाहिए। उसके केस में आपका क्या हो जाएगा, potential drop will be zero. इसका पोटेंशियल ड्रॉप आपका क्या होगा, जीरो। और क्यों होगा, बिकॉज इट्स इंटरनल रेजिस्टेंस, तब हम इसका इंटरनल रेजिस्टेंस मान लेते हैं, its internal resistance will be zero, ठीक है। इसका इंटरनल रेजिस्टेंस हम क्या मान लेते हैं आपका, जीरो मान लेते हैं। तो हम बताते हैं इसके क्रॉस कोई भी पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा, ठीक है। ये आपका आइडियल के केस में है, लेकिन ऐसा नहीं होता आपका, ठीक है ना। ये प्रैक्टिकल वाला केस है, ऊपर वाला जो मैंने आपको बताया ये प्रैक्टिकल के केस में है और नीचे आइडियल के केस में है, क्लियर है ना। अब इसके बाद में हम आगे देखेंगे कि भाई ये आपका इंटरनल रेजिस्टेंस आपका कैसे जीरो हो जाता है, पोटेंशियल ड्रॉप आपका जीरो जब होता है, है ना, क्योंकि अभी हमने रेजिस्टेंस के बारे में नहीं देखा। ये एमीटर आपका सीरीज में आ गया था, एमीटर के कनेक्शन आपका आ गया था, तो मैंने एमीटर के बारे में आपको बता दिया, ठीक है। अब जरा हम इसमें और चीज देख लेते हैं, जैसे आपका अगर कोई कंडक्टर है, इसी के अंदर आपका देखते हैं, जैसे मान लीजिए आपका कोई कंडक्टर है, कंडक्टर्स का रेजिस्टेंस आपका होता है मिली ओम्स में, ठीक है। किसमें आपका होगा, मिली ओम्स के अंदर, ठीक है, या फिर माइक्रो ओम में भी हो सकता है आपका, ठीक है। ये तो आपका हो गया किसका, कंडक्टर्स के केस में, है ना। ये कंडक्टर्स आप समझ सकते हैं मेटल्स के केस में आपका, जैसे कॉपर आपका, एल्युमिनियम, इस टाइप के आपके जो मेटल्स होते हैं उनका रेजिस्टेंस इतना होता है। अलॉयज के केस में आपका कुछ ओम्स हो सकता है, कुछ ओम में मिलेगा। फिर आपका आता है इंसुलेटर्स। इंसुलेटर्स के केस में अगर हम बात करें प्लास्टिक वगैरह का, इनका जो रेजिस्टेंस होता है या तो मेगा ओम में मिलेगा या फिर किलो ओम में मिलेगा, यानी कि बहुत ही ज्यादा रेजिस्टेंस होता है। इसको हम रेजिस्टेंस के केस में बहुत अच्छे से आपका एनालाइज करेंगे कि कैसे होता है। फिलहाल के लिए सिर्फ हम इतना समझते हैं कि मेटल्स का जो रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि हमारे काम के क्या चीज है, कॉपर और एल्युमिनियम। मोस्टली जो आपके सर्किट होते हैं वो कॉपर या एल्युमिनियम के ही बने होते हैं। तो इसका मतलब कॉपर और एल्युमिनियम जो कि आपके किसके कैटेगरी में आते हैं, कंडक्टर्स की कैटेगरी में आते हैं, मेटल्स की कैटेगरी में, ठीक है। उनका रेजिस्टेंस मिली ओम में या फिर आपको किसमें मिलेगा, माइक्रो ओम में। तो ये था आपका किसके बारे में, आपका करंट के बारे में, और हमने पढ़ा एमीटर के बारे में। अब इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दोस्तों, अब इस क्वेश्चन के अंदर आपका क्या कहना चाह रहा है, ये ये कह रहा है कि a flash of lightning यानी कि जब आपकी बिजली कड़कती है उसके बारे में बात कर रहा है। तो a flash of lightning carries, इसके अंदर कैरी मतलब इसके अंदर है क्या है आपका 10 कूलम का चार्ज है। इसके अंदर आपका क्या है, 10 कूलम का चार्ज है। और कितनी देर के लिए बिजली आपकी कड़की है या कितनी देर के लिए बिजली गिरी, ये आपकी 10 मिली सेकेंड के लिए आपकी बिजली आपकी आई। ठीक है, बिजली गिरी मतलब जैसे आपकी धरती पे गिरती है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो उस ELECTRICITY को वैसे मैं आपको बता देता हूं कौन सा आपका चार्ज होता है, वहां पे स्टेटिक चार्ज होता है। और यहां पे जो हमने पढ़ा ये आपका किसके बारे में पढ़ा है, आपका करंट ELECTRICITY के बारे में, यानी कि करंट के बारे में पढ़ा, यानी कि चार्ज को मूव करवा दिया हमने यहाँ पे। ठीक है, तो यहां से a flash of lightning carries 10 coulomb of charge in 10 millisecond. कितने मिली सेकेंड में? 10 मिली सेकेंड में। What is the current? Current आपका कितना होगा? और अगर आपकी वोल्टेज 10 मेगा वोल्ट हो जाए, अगर आपकी वोल्टेज कितनी हो जाए 10 मेगा वोल्ट, तो आपको बतानी भाई एनर्जी आपकी कितनी होगी। एनर्जी के बारे में तो अभी हमने पढ़ा नहीं है, लेकिन करंट के बारे में हमने पढ़ा है, तो करंट आप लोग इसमें निकाल भी सकते हो। देखिए कैसे निकालेंगे इसके करंट को। तो यहां से गिवन आपका क्या क्या है, पहले हम गिवन को लिखते हैं। तो गिवन के अंदर आपका क्या है, 10 कूलम ऑफ चार्ज है, तो इसका मतलब Q it is equal to कितना है, 10 कूलम। और आपको टाइम गिवन है, कितना गिवन है, 10 मिली सेकेंड आपका टाइम गिवन है, तो T it is equal to 10 millisecond. और 10 मिली, मिली का मतलब आपका कितना हुआ, 10 is to power minus three, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, 10 into ten is to power minus three, और ये आपका कितना हो जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं भाई ten is to power plus one, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इसकी पावर प्लस वन है, एक पावर है आपकी, और यहाँ पे आपका क्या है, माइनस थ्री है, तो ये आपका हो जाएगा ten is power minus two, और इसको हम लिख सकता हूं जीरो पॉइंट जीरो वन सेकेंड, इतना हम इसको लिख सकते हैं। और आपको क्या गिवन है यहाँ पे, वोल्टेज गिवन है, कितनी गिवन है वोल्टेज, 10 मेगा वोल्ट। मेगा वोल्ट का मतलब आपका हो गया एम है आपका यहाँ पे, तो इसका मतलब 10 into ten is to power six, जिसको हम बोल सकते हैं ten is to power seven volt. इतनी आपने क्या अप्लाई की हुई है, वोल्टेज आपने अप्लाई की हुई है। अब यहां से हमें जो, जो निकालना है वो जरा हम लिखते हैं। तो हमें क्या-क्या फाइंड आउट करना है, तो देखिए to find out, to find out क्या-क्या फाइंड आउट करना है। अब इसके अंदर आपको निकालना है एक तो करंट आपका क्या होगा, और दूसरा आपको क्या निकालना है, एनर्जी, कि एनर्जी आपकी क्या है। तो आइए देखते हैं अब इसमें कैसे आपका करंट आएगा और कैसे आपकी एनर्जी निकाली जाएगी। तो पहले आपका करंट के बारे में बात करते हैं सॉल्यूशन के अंदर। देखो करंट आपका क्या होता है, I it is equal to Q by T, flow of charge per second. यहां से चार्ज आपका दे रहा है भाई 10 कूलम है, और आपका टाइम कितना दे रहा है, 10 की पावर माइनस दो, इसको हम लिख सकते हैं, है ना, या फिर 0.01 भी आप लिख सकते हो। तो यहां से आपका कितना हो जाएगा, 10 into ten is to power टू, यानी कि आपका कितना हो गया ten is power one plus two, इसको ऐसे लिखेंगे और ये आपका दे देगा टेन इज टू पावर थ्री, और इसको हम क्या बोलते हैं, one into ten is power three ampere, ये आपका हो जाएगा वन किलो एम्पियर। या तो हम इसको लिखें ten is power three ampere या फिर हम इसको लिखते हैं वन किलो एम्पियर। तो अगर आपकी कोई भी कंडीशन ऐसे आती है तो उसको हम क्या करते हैं, सिंपल फॉर्म में लेके आते हैं। तो अगर आपका कहीं पे पॉइंट्स के अंदर है या जैसे आपका मिली के अंदर है तो सोल्व करते हुए हम उसको ऐसे करते हैं, और जब आपको आंसर लेके आना होता है तो वापस इन्हीं पैरामीटर्स की फॉर्म में आपको आंसर लेके जाना होता है। तो इसी पैरामीटर्स की फॉर्म में जब आपका आंसर आएगा तो यहां से आपका कितना आ जाएगा, वन किलो एम्पियर का आपका क्या फ्लो कर रहा है, यहां से करंट उस टाइम पे फ्लो कर रहा है। वन किलो एम्पियर का मतलब हो गया बहुत ही ज्यादा करंट आपका है। तो इसीलिए मैंने आपको बताया, देखो कितने टाइम के लिए आपकी बिजली कड़की, सिर्फ दस मिली सेकेंड के लिए, है ना, और चार्ज आपका कितना है, दस कूलम, लेकिन करंट क्या है, बहुत ही ज्यादा है। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि कूलम आपकी बहुत ही बड़ी यूनिट होती है। अब यहां से चलिए आगे बढ़ते हैं अब आपका एनर्जी की तरफ। तो एनर्जी आपकी क्या होती है, देखो एनर्जी, एनर्जी आपका क्या होता है, पावर इनटू टाइम। इसको हम क्या लिखते हैं, पावर इनटू टाइम। तो यहां से energy it is equal to power into time. अब पावर आपकी क्या होती है, पावर को हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो पावर को हम लिखेंगे इसमें, भाई आपने क्या लिया था, देखो पहले हमने लिया था यहां से, इसको आगे सोल्व करने से पहले हम जरा देख लेते हैं। पोटेंशियल आपका क्या था, potential it is equal to work done per unit charge, ठीक है, ये आपने पढ़ा था पहले, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को ऐसा लिखते हैं। अब वर्क डन को हम क्या बोल सकते हैं, एनर्जी आपका बोल सकते हैं। तो energy it is equal to आपका कितना हो जाएगा, पोटेंशियल इनटू, इनटू चार्ज, ठीक है, पोटेंशियल इनटू क्या हो जाएगा आपका, चार्ज आपका आ जाएगा। अब यहां से पोटेंशियल इनटू चार्ज, चार्ज आपका क्या हो गया, एनर्जी। अब हमें क्या निकालना है यहां से, अब हमें निकालना है यहां से पावर के बारे में, है ना। तो पावर इनटू टाइम अगर आपने लिख दिया, वैसे तो हम यहां से भी निकाल सकते हैं क्योंकि आपके पास में पोटेंशियल भी है और आपके पास में चार्ज भी गिवन है, तो हम क्या निकाल सकते हैं, एनर्जी भी आपका निकाल सकते हैं। अब यहां की बजाय अगर हम करना चाहें यहां से, तो यहां से भी हम इसको कर सकते हैं। दोनों का आपका देखते हैं कैसे आपका आएगा। ये तो आपका आने वाले टाइम्स में जब आपकी आगे बढ़ेगी आपकी ELECTRICITY की यूनिट, तब हम इसको वहां से फॉर्मुलेट, मतलब यहीं से आपका निकाल के इसमें रखते हैं, है ना। तो यहां से जरा हम देख लेते हैं भाई यहां से आपका क्या आएगा और यहां से आपका क्या आएगा, क्या दोनों से आपका आंसर क्या आता है, सेम आता है, ये हमें देखना है। तो potential into charge divided by अगर मैं कर दूं टाइम, यहाँ पे भी आपने क्या किया, एनर्जी डिवाइडेड बाई टाइम। अगर आपने यहाँ पे भी ऐसा कर दिया और यहाँ पे भी आपने ऐसा किया तो एनर्जी डिवाइडेड बाई टाइम ये किसके बराबर है आपका, ये आपका पावर के बराबर है। और यहाँ पे आपका क्या है, potential into charge by time, है ना। तो potential into charge by time, potential को हम क्या लिखते हैं, वी, और चार्ज बाई टाइम को आपका क्या लिखते हैं, करंट। तो V इंटू आई आपका क्या हो जाएगा, पावर आपका आ जाएगा। तो हम यहाँ से भी कर सकते हैं और हम यहाँ से भी आपका कर सकते हैं। तो पावर इंटू टाइम ये आपका किसके बराबर है, अब देखो ना तो हमारे पास पावर गिवन है, सिर्फ हमें क्या गिवन है, टाइम गिवन है। लेकिन पावर का हमें पता, पता चला V इंटू आई आपका होता है। तो V कितना गिवन है, 10 मेगा। तो 10 मेगा का मतलब 10 इंटू टेन इज पावर सिक्स, और इंटू करंट आपका कितना है, 1 किलो एम्पियर अभी हमने निकाला, तो 1 into ten is to power three. Time आपका कितना है, ten is to power minus two है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ से आपका टोटल जब हम इसको सोल्व करेंगे, 6 और 1 7, 7 और 3 10, 10 और यहाँ से आपका चला गया, तो ये आपका कितना बचा देखो, ten is to power ten हो गया। एक पावर इसकी, 6 इसकी, 6 और 1 7, 7 और 3 10, 10 में से 2 गए तो आप पे कितने बच जाएँगे, 8, 10 के रेज टू पावर 8 हो जाएगा। और इसको हम क्या लिख सकते हैं, 100 इंटू, ये 100 है भैया आपका, यहाँ पे 100 into ten is to power six ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि 10 का स्क्वायर 100 into ten is power six आपका लिखेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, 100 into ten is to power six आपका हो जाएगा। और इसको हम क्या बोलेंगे, 100 मेगा जूल। इतनी ज्यादा आपकी क्या बनेगी, एनर्जी बनेगी। तो ये तो आपने निकाला यहाँ से। अब हम इसको डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, energy it is equal to potential into charge, ऐसे भी आपका निकाल सकते हैं। तो जब आपका ऐसे निकालेंगे तो यहाँ से आपका देखो, जब इन दोनों की मल्टीप्लाई ही करनी है तो इन दोनों की मल्टीप्लाई आपकी कैसी हो जाएगी, पोटेंशियल इनटू चार्ज 10 इंटू दस इंटू दस की पावर छह, तो ये आपका क्या हो गया 100, 10 की पावर 6 को मेगा और एनर्जी की यूनिट जूल। तो सेम आपका आंसर आएगा, चाहे आप इसको यहाँ से निकालो या फिर आप इसको यहाँ से निकालो, आप इसको कैसे भी निकाल सकते हो। तो जितने भी आपके यहाँ पे छोटे मोटे फॉर्मूले आपके आ रहे हैं उनको आप फॉर्मुलेट करके लिखते रहिएगा, उनके ऊपर आपका क्वेश्चन आ सकता है और यही चीजें हायर क्लासेस में भी आपकी हेल्पफुल रहेंगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं। इस क्वेश्चन के अंदर देखो क्या कहना चाह रहा है आपसे कि एक आपका हीटर है जिसको कनेक्ट किया गया है 230 वोल्ट, ठीक है। ये 230 वोल्ट आपकी वो सप्लाई है जो आपके घरों में आती है, यानी कि 230 वोल्ट मेन सप्लाई इसने लिखा हुआ है, तो आपके घरों में मेंस की सप्लाई आती है कितनी, 230 वोल्ट की सिंगल फेस, ठीक है, सिंगल फेस सप्लाई आती है आपके घरों में, और कितनी होती है आपकी, 230 वोल्ट की आपकी सप्लाई होती है। आगे कह रहा है कि एक current of 8 ampere flows through the heater, heater के थ्रू कितना करंट आपका जा रहा है, 8 एम्पियर का करंट जा रहा है। अब आपको जो निकालना है वो आपका क्या है कि हाउ मच चार्ज फ्लोज, कितना चार्ज आपका फ्लो करेगा Around the circuit, circuit के अंदर हर सेकंड में यानी कि हीटर के अंदर आपका कितना चार्ज हर सेकंड, मतलब एक सेकंड के अंदर कितना चार्ज आपका फ्लो करेगा, ये आपको निकालना है। तो पहले देखते हैं आपका सॉल्यूशन में गिवन आपका क्या क्या है। इसमें गिवन है आपको वोल्टेज, और वो आपकी कितनी गिवन है, 230 वोल्ट। करंट आपका कितना गिवन है, I it is equal to 8 ampere. Current आपका कितना गिवन है, 8 एम्पियर का करंट है। और अब आपको क्या निकालना है, चार्ज आपको निकालना है। इसका मतलब to find out, to find out Q कितना होगा इन 1 सेकेंड, पर सेकेंड, या फिर आपका बोला जाए ईच सेकेंड का मतलब आपसे निकलवाना चाह रहा है वो एक सेकेंड के अंदर। तो यहां से इसका सॉल्यूशन आपका क्या हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन आपका आएगा यहां से Q it is equal to क्या होता है, I into T। तो जितना करंट उतना ही आपका चार्ज, क्योंकि टाइम आपका कितना है, एक सेकेंड का है। तो I की वैल्यू कितनी है आपकी गिवन, 8, और टाइम आपका कितना है, 1, चार्ज आपका कितना हो जाएगा, 8 कूलम्ब का। अब इसके बाद में आपको निकालना है सेकंड के अंदर, ये तो आपका हो गया पहला। सेकंड के अंदर आपका क्या आएगा, सेकंड के अंदर आपका आएगा how much energy is transferred, कितनी एनर्जी आपकी ट्रांसफर की जाएगी पर सेकंड में। तो अब जरा हम ये देखते हैं, तो how much energy is transferred, यानी कि एनर्जी आपकी क्या होती है, ये आपकी होगी पावर इनटू टाइम। ये अभी हमने लास्ट में ही देखा था, उसका यूज यहीं पे हो गया आपका। तो पावर आपको निकालनी है क्योंकि टाइम आपके पास में है, तो यहां से, और एनर्जी को हम दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं आपका, मैंने अभी बताया वोल्टेज इनटू चार्ज से भी आपका। तो यहां से चार्ज हमने निकाल लिया, वोल्टेज भी हमारे पास में वहां से भी निकाल सकते हैं और यहां से भी। तो पावर इनटू टाइम, यहां से पावर आपकी क्या हो जाएगी, V इंटू आई, और टाइम आपका कितना है, इनटू टाइम आपका कितना है, देखो यहां पे भी कह रहा है पर सेकंड, यानी कि टाइम आपका एक सेकंड का है, तो यहां से इनटू टी। अब twenty two thirty into eight into आपका कितना हो जाएगा, 1, और यहां से आपका आंसर कितना आएगा, 23 इंटू एट कितना होता है बताइए मुझे, 23 इंटू एट, ठीक है। तो ये आपका देगा 184 और 1840, और यहां से आपका कितना आ जाएगा जूल्स में, ये आपका आ जाएगा इससे आंसर। अब दूसरे तरीके से अगर हम निकालें तो एनर्जी आपकी क्या होती है, एनर्जी आपकी होती है पावर इनटू टाइम आपने लिखा, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं आपका वोल्टेज इंटू चार्ज, तो वहाँ से भी आपका कितना आएगा 230, तो यहाँ से और, या फिर दूसरा तरीका यहाँ पे हम लिख सकते हैं इंटू एट, तो यहाँ से भी आपका आंसर कितना आएगा 1840 जूल। तो ये आपका हो जाएगा इसमें आंसर। अब आगे हम डिस्कस करेंगे रेजिस्टेंस के बारे में, और पोटेंशियल, करंट और रेजिस्टेंस, क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है या नहीं, ये हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।